नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको suchkank, रैंकिंग और इंडेक्स टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। यह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो सभी मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ और मैंने सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक स्वतंत्रता suchkank 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हांगकांग देश। तो हांगकांग देश फ्रेंड्स विश्व आर्थिक स्वतंत्रता suchkank 2022 में शीर्ष स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं क्वेश्चन के बारे में। भारत इस suchkank में 6.72 अंकों के साथ उनासीवें स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। भारत के पड़ोसी देशों के बारे में जान लेते हैं। नेपाल 103वें स्थान पर है, चीन 116 स्थान पर है, पाकिस्तान 130वें स्थान पर है और बांग्लादेश एक स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स द फ्रेजर इंस्टीट्यूट जो कि कनाडा का है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वैश्विक नवाचार suchkank 2022 में कौन सा देश लगातार बारहवें साल शीर्ष स्थान पर रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, स्टार मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्विट्जरलैंड देश। तो स्विट्जरलैंड देश फ्रेंड्स वैश्विक नवाचार suchkank 2022 में बारहवें साल लगातार शीर्ष स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से जान लेते हैं। वैश्विक नवाचार suchkank 2022 में भारत चालीसवें स्थान पर रहा है और इसको जारी किया है फ्रेंड्स विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी कि विपो ने, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वैश्विक भूख suchkank 2022 में भारत का क्या स्थान रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी फ्रेंड्स। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 107वां रैंक। तो 107वें स्थान पर रहा है फ्रेंड्स वैश्विक भूख suchkank 2022 में भारत, ये आपको याद रखना है। इस suchkank में संयुक्त रूप से 17 देश शीर्ष स्थान पर आए हैं जिनका स्कोर 5 से भी कम है। इन देशों में चीन, तुर्की, कुवैत, बेलारूस, रोमानिया और सर्बिया जैसे देश शामिल हैं, ये आपको याद रखना है। सूची में भारत के पड़ोसी देशों की बात कर लेते हैं तो पाकिस्तान नड़िनवें स्थान पर है, श्रीलंका चौंसठवें स्थान पर है, बांग्लादेश चौरासीवें स्थान पर है, नेपाल इक्यासीवें स्थान पर है और म्यांमार इकहत्तरवें स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स कंसर्न वर्ल्ड वाइड, जिसका मुख्यालय आयरलैंड में है, और वेल्ट हंगर हिल्फे संगठन जिसका मुख्यालय जर्मनी में है। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है, असमानता को कम करने के लिए प्रतिबद्धता suchkank 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नॉर्वे देश। तो ये आपको याद रखना है। और भारत इस suchkank में 123वें स्थान पर रहा है, ये भी आपको याद रखना है। दक्षिण सूडान को सबसे निचला स्थान मिला है 161वां, ये आपको याद रखना है। और इस suchkank को जारी किया है ऑक्सफैम इंटरनेशनल और डेवलपमेंट फाइनेंस इंटरनेशनल ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, ग्लोबल पेंशन suchkank 2022 में कौन सा देश लगातार दूसरे वर्ष शीर्ष स्थान पर रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आइसलैंड देश।
तो ये आपको याद रखना है। इस suchkank में भारत इकतालीसवें स्थान पर आया है, जबकि थाईलैंड सबसे निचले स्थान पर आया है, ये भी आपको याद रखना है। और इस suchkank को जारी किया है मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट ने, तो ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हमारी हर वीडियो के एंड में आपसे टेस्ट के दो क्वेश्चंस का टेस्ट लेते हैं। तो अब से ये friends test plus gift part रहने वाला है, तो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनमें से हम रैंडमली पांच लकी विनर्स को सेलेक्ट करेंगे और उनको हमारी तरफ से हमारी करंट अफेयर्स की बुक बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। और ये जो friends test plus gift part है ये हर वीडियो के मिडल में होने वाला है, आज की वीडियो के भी मिडल में होगा, तो सभी को इस पार्ट के लिए ऑल द बेस्ट. अगला प्रश्न हमारा, इंडिया टूरिज्म स्टैटिस्टिक्स 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में किस भारतीय विश्व धरोहर में विदेशी पर्यटकों की संख्या सर्वाधिक रही है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ममलापुरम तमिलनाडु में। तो ये आपको याद रखना है। वर्ष 2021-22 में घरेलू पर्यटकों की सर्वाधिक संख्या ताजमहल देखने आने वाले पर्यटकों की रही है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में महिलाओं के लिए सबसे असुरक्षित शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली शहर। तो ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है friends national crime records bureau, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन Index 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौथे स्थान पर। तो ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन Index में भारत चौथे स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। suchkank में पहला स्थान वियतनाम ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है चेन अलाइसिस ने, जिसका मुख्यालय अमेरिका में है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में लगातार छठी बार किस शहर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इंदौर शहर को, जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स, बड़े राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश रहा है, वहीं छोटे राज्यों की श्रेणी में सबसे स्वच्छ राज्य त्रिपुरा रहा है, ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। और इस सर्वेक्षण को जारी किया है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने, ये भी बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जनसांख्यिकीय नमूना सर्वेक्षण 2022 के अनुसार सबसे ज्यादा बाल विवाह के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, झारखंड राज्य। तो ये आपको याद रखना है। सर्वेक्षण को जारी किया है फ्रेंड्स गृह मंत्रालय ने, ये भी बात आपको याद रखनी है।
अगला प्रश्न है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सर्विसेज। तो ये आपको याद रखना है। और सर्विसेज ने फ्रेंड्स 128 कुल पदक जीते हैं, ये आपको याद रखना है। और इसका आयोजन फ्रेंड्स अहमदाबाद गुजरात में हुआ है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण CZA द्वारा किस चिड़ियाघर को भारत के सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर के रूप में मान्यता दी गई है? सही आंसर हो जाएगा option D Padmaja Naidu Himalayan zoological park, जो कि दार्जिलिंग का है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ब्रिटेन को पछाड़कर किस देश की अर्थव्यवस्था दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, स्टार मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत की अर्थव्यवस्था। तो भारत की अर्थव्यवस्था फ्रेंड्स पांचवें स्थान पर आ गई है, ये आपको याद रखना है। दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश है फ्रेंड्स अमेरिका, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है ब्लूमबर्ग ने, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। फ्रेंड्स आपको एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के ट्रेडमार्क को देखकर ही बाय करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मानव विकास सूचकांक 2021-22 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्विट्जरलैंड देश। तो स्विट्जरलैंड देश फ्रेंड्स मानव विकास सूचकांक 2021-22 में शीर्ष स्थान पर आया है, ये आपको याद रखना है। और इस सूचकांक में भारत 132वें स्थान पर आया है कुल एक सौ इक्यानवे देशों में से, तो ये आपको याद रखना है। और सूचकांक को जारी किया है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी ने, जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, state of global air initiative report 2022 के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नई दिल्ली शहर, जो कि भारत का है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स हेल्थ इफेक्ट्स इंस्टीट्यूट, जो कि अमेरिका का है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत विश्व में कौन से स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 135वें स्थान पर, तो ये आपको याद रखना है। अफगानिस्तान इस सूचकांक में पॉइंट चार तीन पांच स्कोर के साथ सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश रहा है, ये आपको याद रखना है। सूचकांक में पहला स्थान आइसलैंड ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है विश्व आर्थिक मंच, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न हमारा, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स क्वार्टर थ्री 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? Most important question friends, star mark कर लेना इस क्वेश्चन को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जापान देश। तो जापान देश friends Henley passport index quarter three में शीर्ष स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। और इसमें फ्रेंड्स भारत का स्थान सतासीवां रहा है, ये आपको याद रखना है। इस सूचकांक में अफगानिस्तान सबसे निचले 112वें स्थान पर है, ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है, नीति आयोग ने किस शहर को पूरे भारत में सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिले के रूप में घोषित किया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हरिद्वार जिले को, जो कि उत्तराखंड का एक जिला है। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वैश्विक जनसंख्या अनुमानों के अनुसार किस देश ने दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षिण कोरिया देश ने। और रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी कार्यालय और विश्व बैंक ने, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एशिया प्रशांत सस्टेनेबिलिटी suchkank 2021 में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिंगापुर शहर। तो ये आपको याद रखना है। इस suchkank में चार भारतीय शहर जैसे कि बेंगलुरु चौदहवें स्थान पर, हैदराबाद अठारहवें स्थान पर, दिल्ली सत्रहवें स्थान पर और मुंबई बीसवें स्थान पर रहे हैं, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है नाइट फ्रैंक ने, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, पर्यावरण प्रदर्शन suchkank 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, डेनमार्क देश। तो ये आपको याद रखना है। और भारत का इस suchkank में स्थान रहा है 180वां सबसे आखिरी, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है येल विश्वविद्यालय ने, जो कि अमेरिका का है, और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक शांति suchkank 2022 में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 135वें स्थान पर। इस suchkank के अनुसार अफगानिस्तान लगातार पांचवें वर्ष सबसे कम शांतिपूर्ण देश रहा है, ये आपको याद रखना है। suchkank में पहला स्थान आइसलैंड ने हासिल किया है और इसको suchkank को जारी किया है institute of economics and peace ने, जो कि अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व प्रेस स्वतंत्रता suchkank 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 150वें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है। इस suchkank में भारत के अन्य पड़ोसी देश जैसे कि पाकिस्तान एक सौ स्थान पर, श्रीलंका 146वें स्थान पर, बांग्लादेश एक सौ स्थान पर और म्यांमार एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर रहे हैं, ये आपको याद रखना है। और suchkank में पहला स्थान नॉर्वे ने हासिल किया है और suchkank को जारी किया है विदाउट बॉर्डर्स ने, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन सा संस्थान लगातार सातवीं बार शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, जो कि यूनाइटेड किंगडम में है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु भारतीय संस्थानों में पहले स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है टाइम्स हायर एजुकेशन, जो कि यूके की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हासिल करने के मामले में किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सातवें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
और पहला स्थान इसमें हासिल किया है अमेरिका ने, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है United Nations Conference on Trade and Development, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न हमारा, विश्व खुशहाली suchkank 2022 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत के स्थान पर रहा है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 136वें स्थान पर, तो ये आपको याद रखना है। और इस suchkank में फ्रेंड्स टॉप पर फिनलैंड रहा है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क है और तीसरे स्थान पर आइसलैंड है, ये आपको याद रखना है। suchkank में पहला स्थान फिनलैंड ने हासिल किया है, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया। और इस suchkank को जारी किया है संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क ने, जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। तो फ्रेंड्स अब इस वीडियो का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया है, जो कि है टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट। जैसा कि मैंने आपको ऊपर ही बताया था कि अब से हमारा टेस्ट प्लस गिफ्ट पार्ट होने वाला है। तो जो जो भी हमारे टेस्ट के दोनों क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल सही देंगे तो उनको हमारी तरफ से हमारी करंट अफेयर्स की बुक बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी और हम पाँच लकी विनर्स को ही सेलेक्ट करेंगे। तो सभी को इस पार्ट के लिए ऑल द बेस्ट. पहला क्वेश्चन हमारा टेस्ट का, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स क्वार्टर थ्री 2022 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? ये रहे आपके चार ऑप्शंस। दूसरा क्वेश्चन हमारा, वैश्विक भूख suchkank 2022 में भारत का क्या स्थान रहा है? ये रहे आपके चार ऑप्शंस। तो ये था हमारा टेस्ट पार्ट फ्रेंड्स। आपको कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताना है कि आपको हमारा ये नया initiative test plus gift part कैसा लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भ्रष्टाचार धारणा suchkank 2021 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डेनमार्क, न्यूजीलैंड और फिनलैंड। तो ये आपको याद रखना है। इस suchkank में भारत 40 के स्कोर के साथ पचासीवें स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने, जिसका मुख्यालय जर्मनी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, लोकतंत्र suchkank 2021 की वैश्विक रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, छियालीसवें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है। इस suchkank में पहला स्थान नॉर्वे ने हासिल किया है 9.75 अंक के साथ और इसको जारी किया है the Economist Intelligence Unit EIU, जिसका मुख्यालय लंदन में है। अगला प्रश्न हमारा, टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे ज्यादा भीड़भाड़ वाला शहर कौन सा बना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इस्तानबुल शहर, जो कि तुर्की का है। भारत का मुंबई शहर दुनिया का पांचवां सबसे भीड़भाड़ वाला शहर बना है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है टॉम टॉम ने, ये भी बात आपको याद रखनी है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे तो मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। अगला प्रश्न है, रिन्यूएबल्स ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट 2022 के अनुसार नवीकरणीय ऊर्जा के मामले में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीसरे स्थान पर।
और पहला स्थान इसमें हासिल किया है चीन ने, ये आपको याद रखना है। रिपोर्ट को जारी किया है इंटरनेशनल रीन्यूएबल एनर्जी एजेंसी ने और इस रिपोर्ट का संस्करण था ये सतारवां, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता suchkank 2022 में भारत के स्थान पर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सैंतीसवें स्थान पर। suchkank में पहला स्थान डेनमार्क ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है प्रबंधन विकास संस्थान, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत के आकस्मिक मृत्यु और आत्महत्या रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत के किस राज्य में आत्महत्याओं के सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, महाराष्ट्र राज्य में। रिपोर्ट को जारी किया है एनसीआरबी ने, ये आपको याद रखना है, जो कि नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एल्पर डोजर साइंटिफिक इंडेक्स 2023 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अमेरिका देश, ये आपको याद रखना है। भारत इस suchkank में 21वें स्थान पर आया है, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है ऑक्सफैम इंटरनेशनल, जिसका मुख्यालय केन्या में है, और डेवलपमेंट फाइनेंस इंटरनेशनल ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज suchkank 2023 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लंदन शहर, जो कि ब्रिटेन का शहर है। इस suchkank में भारतीय शहर मुंबई 103वें स्थान पर है, बेंगलुरु 114वें स्थान पर है, चेन्नई 125वें स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 में दुनिया का सबसे ज्यादा प्रदूषित देश कौन सा बना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बांग्लादेश, तो ये आपको याद रखना है। भारत का स्थान इसमें पांचवा रहा है और जारी किया है इसे स्विस फर्म IQ एयर ने, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, एस्पेक्ट इनसाइडर रैंकिंग 2022 के अनुसार प्रवासियों के लिए दुनिया के सबसे अच्छे जगहों में से कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मैक्सिको, तो ये आपको याद रखना है। भारत इस सूची में बावन देशों में से छत्तीसवें स्थान पर आया है, ये आपको याद रखना है। इस suchkank में कुवैत सबसे निचले स्थान पर बानवें स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है इंटरनेशंस ने, जिसका मुख्यालय जर्मनी में है। अगला प्रश्न हमारा, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा suchkank 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तैंतालीसवें स्थान पर। suchkank में पहला स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 ऑटोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर में भारत के स्थान पर आया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तिरानवेवें स्थान पर, ये आपको याद रखना है।
suchkank में पहला स्थान स्वीडन ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है गोथेनबर्ग विश्वविद्यालय ने, जिसका मुख्यालय स्वीडन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत नवाचार suchkank 2021 के तीसरे संस्करण में कौन सा राज्य प्रमुख राज्यों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटक राज्य। वहीं अगर हम पूर्वोत्तर पहाड़ी राज्यों में शीर्ष स्थान देखें तो मणिपुर ने हासिल किया है 19.37 अंक के साथ। केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान चंडीगढ़ ने हासिल किया है और इसको जारी किया है नीति आयोग ने, जो कि नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम suchkank 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओडिशा राज्य। तो ये आपको याद रखना है। विशेष श्रेणी के राज्यों में पहला स्थान त्रिपुरा ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है केंद्रीय खाद्य और उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने। अगला प्रश्न हमारा, चौथे राज्य खाद्य सुरक्षा suchkank 2022 में कौन सा राज्य बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु राज्य। छोटे राज्यों की सूची में शीर्ष स्थान गोवा ने हासिल किया है। केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में जम्मू कश्मीर शीर्ष स्थान पर आया है और इसको जारी किया है केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मकता suchkank 2021 में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौवनवें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है। और पहला स्थान इसमें हासिल किया है जापान, अमेरिका, स्पेन और फ्रांस ने, ये आपको याद रखना है। और इस वर्ष suchkank की थीम है friends rebuilding for sustainable and resilient future, ये आपको याद रखना है। और इस suchkank को जारी किया है विश्व आर्थिक मंच ने, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न है, एशिया प्रशांत प्रमुख कार्यालय किराया suchkank 2022 में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हांगकांग शहर। तो ये आपको याद रखना है। दिल्ली इसमें फ्रेंड्स नौवें सबसे महंगा बाजार रहा है, ये आपको याद रखना है। और इसको जारी किया है नाइट फ्रैंक इंडिया ने, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डिजिटल शॉपिंग वैश्विक निवेश 2021 में भारत का क्या स्थान रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दूसरा स्थान। suchkank में पहला स्थान अमेरिका ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और इस suchkank को जारी किया है लंदन एंड पार्टनर्स ने, जिसका मुख्यालय इंग्लैंड में है। अगला प्रश्न हमारा, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 में दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नई दिल्ली, जो कि भारत की राजधानी है, ये आपको याद रखना है।
और इस रिपोर्ट को जारी किया है I Q air ने, जो कि एक स्विस फर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर कौन सा बना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मुरादाबाद शहर, जो कि भारत का है। मुरादाबाद भारत का शहर फ्रेंड्स 114 डेसिबल ध्वनि प्रदूषित करता है, ये आपको याद रखना है। और पहला स्थान इसमें है ढाका बांग्लादेश का, जो कि 119 डेसिबल ध्वनि प्रदूषण करता है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है United Nations Environment Programme UNEP, जिसका मुख्यालय कीनिया में है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वर्ष 2022 में जारी भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 के अनुसार पत्रकारों पर सबसे ज्यादा हमले किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुए हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर में। तो ये आपको याद रखना है। रिपोर्ट को जारी किया है rights and risk analysis group ने, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न हमारा, विश्व वायु शक्ति suchkank 2022 में भारतीय वायुसेना किस स्थान पर रही है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीसरे स्थान पर। ये आपको याद रखना है। इस suchkank में भारतीय वायुसेना को 69.4 पॉइंट दिए गए हैं, ये आपको याद रखना है। suchkank में पहला स्थान अमेरिका ने हासिल किया है और इस suchkank को जारी किया है World Directory of Modern Military Aircraft ने, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिप्री द्वारा जारी वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट 2021 में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीसरे स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट में टॉप पर यूनाइटेड स्टेट्स रहा है और दूसरे स्थान पर चीन है, ये आपको याद रखना है। शीर्ष स्थान अमेरिका ने हासिल किया है, जैसे मैंने आपको अभी ऊपर बताया। फ्रेंड्स, आपको एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूं कि अगर आप हमारे इस चैनल के हिंदी कंटेंट को इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दित्ती क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर रिपोर्ट 2021 में हथियारों के सबसे बड़े आयातक देश के रूप में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, यानी कि सऊदी अरब और भारत, ये दोनों देश ही शीर्ष स्थान पर रहे हैं इस रिपोर्ट में, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है सिप्री ने, इसका फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute, जिसका मुख्यालय स्वीडन में है। अगला क्वेश्चन हमारा, एडलगिव ह्यूरन इंडिया परोपकार सूची 2022 के अनुसार भारत के सबसे उदार व्यक्तियों की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शिव नादर, जो कि एचसीएल कंपनी के सीईओ हैं, ये आपको याद रखना है। और वहीं फ्रेंड्स महिलाओं की बात करें तो इन्फोसिस की चेयरमैन रोहिणी नीलेकनी भारत की सबसे उदार महिला परोपकारी बनी है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वित्त वर्ष 2021-22 में भारत को किस देश से सबसे अधिक विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई प्राप्त हुआ है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिंगापुर देश से। तो ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने।
अगला प्रश्न है, आठवीं जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट 2022 के अनुसार गर्मी के कारण किस देश को सकल घरेलू उत्पाद में आय का सबसे अधिक नुकसान हुआ है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत देश को। तो ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है जी ट्वेंटी देशों के सोलह संगठन ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, the centimillionaire report the emergence of a new class of super rich 2022 के अनुसार भारत दुनिया में करोड़पतियों की संख्या के मामले में किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीसरे स्थान पर। और पहला स्थान इस रिपोर्ट में अमेरिका ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है हेनले एंड पार्टनर्स ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, कैस्टेलम एआई द्वारा जारी वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे ज्यादा प्रतिबंधित देश कौन सा बना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रूस देश। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, migration and development brief report 2022 के अनुसार वर्ष 2021 में विदेशों से सबसे ज्यादा प्रेषित धन प्राप्त करने वाला देश कौन सा बना है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत देश। और इस रिपोर्ट को जारी किया है विश्व बैंक ने, जिसका मुख्यालय वॉशिंगटन अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वर्ष 2020 में भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज्यादा लिंग अनुपात दर्ज किया गया है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लद्दाख में। तो ये आपको याद रखना है। उच्चतम लिंग अनुपात में पहला स्थान लद्दाख का रहा है 1104 का, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है भारतीय रजिस्ट्रार जनरल ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 121वें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। suchkank में पहला स्थान फिनलैंड ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क ने, जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। अगला प्रश्न हमारा, वैश्विक लिवेबिलिटी suchkank 2022 में दुनिया के सबसे अधिक रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वियना शहर, जो कि ऑस्ट्रिया का है। तो ये आपको याद रखना है। कुल 140 शहरों की सूची में भारत की राजधानी दिल्ली 112वें स्थान पर है, मुंबई शहर 117वें स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। सबसे कम रहने योग्य शहर है फ्रेंड्स दमिश्क, जो कि सीरिया की राजधानी है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने, जिसका मुख्यालय लंदन में है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वेतन रुझान सर्वेक्षण 2022 के अनुसार दुनिया में वास्तविक वेतन में सबसे अधिक वृद्धि किस देश में दर्ज की गई है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत देश में। तो ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स एम्प्लॉयमेंट कंडीशंस अब्रॉड ने, जिसका मुख्यालय लंदन यूके में है। तो ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है हमारा, फास्ट ट्रैक अदालतों में सर्वाधिक लंबित मुकदमों की संख्या में कौन सा राज्य भारत में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश राज्य। और इस रिपोर्ट को जारी किया है कानून मंत्रालय ने, यह आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, चीन को पछाड़कर कौन सा देश श्रीलंका के सबसे बड़े द्विपक्षीय ऋणदाता के रूप में उभरा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत देश। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वैश्विक बहुआयामी गरीबी suchkank 2022 के अनुसार वर्ष 2005-6 से वर्ष 2019-21 के बीच भारत में गरीब लोगों की संख्या में कितनी गिरावट आई है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 415 मिलियन की। तो ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी ने और ऑक्सफोर्ड विभाग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एनसीआरबी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2014 से 2021 के मध्य किस राज्य में सर्वाधिक राजद्रोह के मामले दर्ज किए गए हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 के सातवें संस्करण में सबसे बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हरियाणा राज्य। वहीं छोटे राज्यों की बात करें तो इस श्रेणी में शीर्ष स्थान सिक्किम ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। रिपोर्ट को जारी किया है पब्लिक अफेयर्स सेंटर्स ने, जो कि बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वैश्विक वित्तीय केंद्र suchkank के बत्तीसवें संस्करण में दुनिया के सबसे पसंदीदा वित्तीय केंद्र के रूप में कौन सा शहर लगातार चौथी बार शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यूयॉर्क शहर। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुविधा रजिस्ट्रार में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश राज्य। अगला प्रश्न हमारा, भारत के सबसे भरोसेमंद संस्थानों की सूची में कौन सा संस्थान शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारतीय रक्षा बल यानी कि आईडीएफ। और इस रिपोर्ट को जारी किया है एप्सोस इंडिया ने, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वर्ष 2021 में डिजिटल मुद्रा स्वामित्व की वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूक्रेन देश। भारत 7.3% डिजिटल मुद्रा स्वामित्व के साथ सातवें स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है United Nations Conference on Trade and Development ने, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न हमारा, India sex ratio at birth begins to normalise report के अनुसार वर्ष 2019 से 2021 में जन्म के समय भारत का लिंग अनुपात कितना रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 108। ये आपको याद रखना है।
और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स प्यू रिसर्च सेंटर द्वारा, जो कि वॉशिंगटन अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ब्लूम्सबर्ग द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार एशिया की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सावित्री जिंदल। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वैश्विक कौशल रिपोर्ट 2022 में भारत के स्थान पर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अड़सठवें स्थान पर। तो ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है कॉर्सेरा ने, जिसका मुख्यालय कैलिफोर्निया अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस suchkank 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश राज्य। और इस रिपोर्ट को जारी किया है department for promotion of industry and internal trade ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वर्ष 2022 में जारी ग्लोबल होम प्राइस suchkank क्वार्टर चार 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इक्यावनवे स्थान पर, ये आपको याद रखना है। और suchkank को जारी किया है फ्रेंड्स नाइट फ्रैंक ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार वन क्षेत्र में अधिकतम बढ़ोतरी किस राज्य में हुई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश में छह वर्ग किलोमीटर की, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, कृषि और संबंध सकल मूल्य उत्पादन में वर्ष 2019-20 तक कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न हमारा, वर्ष 2022 में भारत में औद्योगिक निवेश आकर्षित करने वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश राज्य। रिपोर्ट को जारी किया है उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, preserving progress on nutrition in India Poshan Abhiyan in pandemic times नामक रिपोर्ट के अनुसार भारत में पोषण अभियान को लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र राज्य। वहीं छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान सिक्किम ने हासिल किया है। केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान दादरा एवं नगर हवेली और दमन एवं दीव ने हासिल किया है। सबसे निचले पायदान पर पंजाब और बिहार रहे हैं, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है नीति आयोग ने। अगला प्रश्न हमारा, सार्वजनिक शिकायतों के समाधान के लिए लगातार दूसरे महीने शिकायत निवारण suchkank में कौन सा सहकारी विभाग शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए UIDAI। तो ये आपको याद रखना है। UIDAI का फुल फॉर्म है unique identification authority of India, ये आपको याद रखना है। suchkank को जारी किया है प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने।
फ्रेंड्स, आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज एमसीक्यू फॉर्म में और वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के ट्रेडमार्क को देखकर ही बाय करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अमृत सरोवर योजना में कौन सा राज्य भारत में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार 2022 में किस राज्य ने बड़े राज्यों की श्रेणी में प्रथम पुरस्कार जीता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तेलंगाना राज्य ने। वहीं छोटे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पहला स्थान अंडमान और निकोबार ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक और उपभोक्ता देश के रूप में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत देश। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सितंबर 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले एक दशक में भारत में सामान्य प्रजनन दर में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 20 प्रतिशत की। तो ये आपको याद रखना है। भारत में औसत जीएफआर 2008 से 2010 तक छियासी पॉइंट एक था और 2018 से 2020 के दौरान घटकर अड़सठ पॉइंट सात हो गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट 2021 के अनुसार यातायात हादसों में सर्वाधिक मौतें किस राज्य में हुई हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड 2022 की पदक तालिका में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरे स्थान पर। भारत ने इस प्रतियोगिता में पांच पदक जीते हैं, जिनमें तीन स्वर्ण, दो रजत पदक शामिल हैं, ये आपको याद रखना है। और इन खेलों का आयोजन फ्रेंड्स कुटैसी जॉर्जिया में हुआ है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया देश। ऑस्ट्रेलिया ने कुल पदक फ्रेंड्स 178 जीते हैं, ये आपको याद रखना है। भारत इकसठ पदकों के साथ चौथे स्थान पर आया है, जिसमें 22 स्वर्ण, 16 रजत और 23 कांस्य पदक शामिल हैं, ये आपको याद रखना है। और इन खेलों का ये बाईसवां संस्करण था, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, फोर्ब्स की रियल टाइम अरबपतियों की सूची के अनुसार वर्ष 2022 में भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गौतम अडानी, जो कि अडानी ग्रुप के सीईओ हैं, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट 2022 में लगातार नौवें साल कौन सी कंपनी शीर्ष स्थान पर रही है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वॉलमार्ट कंपनी, जो कि अमेरिका की है, ये आपको याद रखना है। भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एल आई सी अठानवे स्थान पर रही है, ये आपको याद रखना है। वहीं रिलायंस इंडस्ट्रीज 104वें स्थान पर रही है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, जैसे कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी या फिर बेसिक साइंस। तो जो भी कमेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में मेजोरिटी ऑफ रहेंगे, मैं उस पर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अंडर 20 जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जापान देश। तो ये आपको याद रखना है। भारत इस प्रतियोगिता में 16 पदकों के साथ पांचवें स्थान पर रहा है, जिसमें एक स्वर्ण, चार रजत और 11 कांस्य पदक शामिल हैं। और इन खेलों का आयोजन फ्रेंड्स सोफिया बुल्गारिया में हुआ है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्पाइस जेट को पछाड़कर भारत की दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी कौन सी बनी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विस्तारा। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, कोटक प्राइवेट बैंकिंग ह्यूरन सूची 2021 के अनुसार लगातार दूसरे साल भारत की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रोशनी नादर मल्होत्रा, जो कि एच सी एल टेक्नोलॉजीज की सी ई ओ हैं, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, I I F L wealth Hurun India 40 और स्वनिर्मित अमीरों की सूची 2022 में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी निखिल कामत, ये आपको याद रखना है, जो कि जीरोधा कंपनी के सीईओ हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022 में कौन सा विश्वविद्यालय लगातार चौथी बार शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईआईटी मद्रास, ये आपको याद रखना है। अन्य श्रेणियों में रैंकिंग की सूची भी अब आपको बताता हूँ। यूनिवर्सिटी श्रेणी में शीर्ष स्थान आईआईएससी बेंगलुरु का रहा है। इंजीनियरिंग श्रेणी में शीर्ष स्थान आईआईटी मद्रास का रहा है। प्रबंधन श्रेणी में शीर्ष स्थान आईआईएम अहमदाबाद का रहा है। चिकित्सा श्रेणी में शीर्ष स्थान एम्स न्यू दिल्ली का रहा है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, Hurun ASK private India future unicorn index 2022 के अनुसार कौन सा शहर 46 यूनिकॉर्न के साथ भारत की यूनिकॉर्न राजधानी बना हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बेंगलुरु, तो ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है ह्यूरन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन से बने हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त तो सभी, यानी कि गुजरात, कर्नाटक और मेघालय राज्य।
पूर्वोत्तर राज्यों में शीर्ष राज्य मेघालय रहा है, ये आपको याद रखना है। रैंकिंग में अन्य राज्यों की स्थिति भी देख लेते हैं। बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष प्रदर्शन वाले राज्य केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा और तेलंगाना रहे हैं। केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान जम्मू कश्मीर ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने। फ्रेंड्स, आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूं कि अगर आप हमारे इस चैनल के हिंदी कंटेंट को इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे इंग्लिश चैनल रवि दिति क्लासेस पर विजिट कर सकते हैं। इसे सब्सक्राइब करें अगर आप इंग्लिश में कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फॉर्च्यून 500 द्वारा जारी की गई सूची में वर्ष 2021 में दुनिया में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एलन मस्क, जो कि टेस्ला और स्पेसएक्स कंपनी के मालिक हैं। अगला प्रश्न हमारा, gold refining and recycling report 2021 के अनुसार वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में भारत के स्थान पर रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चौथे स्थान पर। पहला स्थान चीन ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और रिपोर्ट को जारी किया है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल ने, जिसका मुख्यालय लंदन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सतत विकास suchkank 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 120वें स्थान पर, यह आपको याद रखना है। suchkank में पहला स्थान फिनलैंड ने हासिल किया है, ये आपको याद रखना है। और इस suchkank को जारी किया है centre for science and environment state of India ने, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार पिछले दो वर्षों में भारत देश के कुल वन और वृक्षों से भरे क्षेत्र में कितनी बढ़ोतरी हुई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2261 वर्ग किलोमीटर की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारतीय अंतरिक्ष संघ और अर्नस्ट एंड यंग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2025 तक भारत की अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था बढ़कर कितने अरब डॉलर तक पहुंच जाएगी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 18 अरब डॉलर तक। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत किस वर्ष में पृथ्वी पर सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन को पीछे छोड़ देगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2023 तक। तो ये आपको याद रखना है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन ने, जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, ये आपको याद रखना है। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको एक बार फिर इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारी अर्धवार्षिक करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और इस बुक के लास्ट में हमने पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और जब भी आप इस बुक को बाय करें तो इस पर हमारे चैनल के ट्रेडमार्क को देखकर ही बाय करें।
तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको suchkank, रैंकिंग और इंडेक्स टॉपिक काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.